Hello dear student, how are you all. और जैसा आप सब जानते हैं pci के जो प्रेसिडेंट है डॉक्टर मोन्टू पटेल जी, उनके काफी बड़े बड़े भाषण हमारे सामने आ रहे हैं। pci के काफी ज्यादा चेंजेस हमें देखने को मिले दो हज़ार तेईस के एंड में, और दो हज़ार चौबीस एक फार्मासिस्ट के लिए बहुत ही गोल्डन होने वाला है, ये मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ बोल सकती हूँ। तो अब as a pharmacist, being a pharmacist, हमेशा आपको प्राउड फील करना है, कभी गिल्ट फील नहीं करना कि यार फार्मासिस्ट बन के क्या ही फायदा हो गया। ऐसा जो गिल्ट करने वाला मौका था ना, वो सरकार ने हटा दिया है। सेंट्रल गवर्नमेंट हमारा हाथ पकड़ रही है और कह रही है फार्मासिस्ट कि अब तुम भी आ जाओ, अब हमें तुम्हारी सख्त जरूरत है। क्या है सारे इंस्ट्रक्शंस, काफी सारे मेरे वीडियोस आ चुके हैं, आप जाके उन सीरीज को देखें कि pci या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट जो नेशनल फार्मेसी कमीशन बिल लेके आई है उसमें क्या क्या चेंजेस हो सकते हैं, एज अ फार्मासिस्ट आपके लाइफ में कौन कौन से चेंजेस आ सकते हैं। जाके एक बार जरूर विजिट करें हमारे सारे वीडियोस, और सबसे बड़ी बात हमारा ऐप जरूर जाके डाउनलोड करें, क्योंकि वहां पे हम आपको B pharma, D pharma, entrance exam और exit exam के साथ साथ सेमेस्टर एग्जाम्स और ईयरली एग्जाम्स की तैयारी करवाते हैं बहुत ही सुपर तरीके से। एंट्रेंस एग्जाम का कोर्स बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, dpharma और b pharma दोनों के लिए, जाके उसको ज्वाइन करो, बिल्कुल free of cost. Semester exams की डेली बेसिस पे तीन से चार घंटे हम लाइव क्लासेस ले रहे हैं, तो उसको भी जाके एक बार जरूर विजिट करें। D pharma first year second year के कोर्सेज भी हमारे पास अवेलेबल है। ठीक है जी, चलिए तो शुरू करते हैं कि भाई कैसे अब एक फार्मासिस्ट डॉक्टर बनेगा, क्या क्या चीजें हैं, कौन कौन से इंस्ट्रक्शंस अभी हमें देखने को मिल रहे हैं। अगर आपने अभी तक नेशनल फार्मेसी कमीशन बिल जो पास हुआ है उसको जाके आपने नहीं पढ़ा है तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जाके उसको डाउनलोड कर सकते हो, पूरा छियासठ पेज का पीडीएफ है। ठीक है जी, चलिए फार्म डी का जो स्टूडेंट है इंडिया में उसको बहुत प्रॉब्लम्स हो रही हैं, क्योंकि एक डॉक्टरेट कोर्स तो है, जैसे वो फार्म डी कर लेगा उसके नाम के सामने डॉक्टर लग जाएगा, ठीक है, नो डाउट नाम के सामने डॉक्टर लग गया, सबसे बड़ा कोर्स है, ठीक है, फार्मेसी का। अगर आपने ये कर लिया मतलब आपने डॉक्टरेट कोर्स कर लिया, ठीक है, छह साल का होता है, साढ़े छह साल का ये कोर्स। इसे करने के बाद फार्मासिस्ट ही बच्चा बनता है। क्या बन गया भाई, एक फार्मासिस्ट बन गया, ठीक है, फार्मासिस्ट के साथ उसको टैग मिल गया डॉक्टर का, लेकिन ये डायरेक्टली अभी भी पेशेंट की केयर नहीं कर सकता था। लेकिन अभी जो नए नियम कानून आ रहे हैं और pci के जो प्रेसिडेंट है उनका कहना है कि दो हज़ार तेईस में हमने फार्म डी के स्टूडेंट को एक अपॉर्चुनिटी दी क्लिनिकल फार्मेसी फार्मासिस्ट की, क्लिनिकल फार्मासिस्ट की एक अपॉर्चुनिटी हम बच्चे को दिए, ठीक है। अब ये जो Clinical Pharmacist की जो अपॉर्चुनिटी है ये सीधा गवर्नमेंट के अंडर आया, गवर्नमेंट की तरफ से ये वैकेंसीज आई कि ये Clinical Pharmacist की जो पोस्ट है फार्म डी वाले स्टूडेंट के लिए है। ये बच्चा जैसे इसके लिए सेलेक्ट हो जाएगा तो इसको हॉस्पिटल में प्रैक्टिस करने का मौका मिलेगा, ठीक है। प्रैक्टिस करने का मौका कैसे मिलेगा? डॉक्टर्स के साथ, डॉक्टर्स की गाइडेंस में। डॉक्टर्स अगर डॉक्टर अगर अवेलेबल नहीं है तब भी वो पेशेंट का इलाज नहीं कर सकता है, ठीक है, ये वाली चीज थी। लेकिन अब मोन्टू पटेल जी का कहना है कि दो हज़ार चौबीस से दो हज़ार चौबीस में नया एक्सपोजर आ रहा है फार्म डी को लेके। किसको लेके? फार्म डी को लेके, जिसमें यह होगा कि डॉक्टर के साथ पेशेंट का इलाज भी एक फार्मासिस्ट कर पाएगा, लेकिन ये सिर्फ फार्म डी वालों के लिए है। अब कि मैम आप नेशनल फार्मेसी कमीशन बिल की जो बात कर रहे थे, क्या उसमें एक डी फार्मा या बी फार्मा के बच्चे के लिए भी कुछ है? तो बेटा डी फार्मा के लिए तो अभी उसमें कोई ऐसी इंस्ट्रक्शंस नहीं है, लेकिन बी फार्मा जो बैचलर इन फार्मेसी वाले बच्चे हैं ना, बी फार्मा वाले, हमारी गवर्नमेंट क्या कह रही है कि हमारे इंडिया में डेढ़ सौ करोड़ की आबादी है। कितनी जी? डेढ़ सौ करोड़ की आबादी हो गई है। अब इनके पास तक हेल्थ प्रोफेशनल्स नहीं पहुंच पा रहे हैं। कौन नहीं पहुंच पा रहे? हेल्थ प्रोफेशनल्स नहीं पहुंच पा रहे, और आज के समय में हेल्थ इश्यूज सबको है। तो गवर्नमेंट चाहती है कि एक फार्मासिस्ट को प्रोफेशनली तैयार करा जाए, जो रूल्स रेगुलेशंस इंस्ट्रक्शंस आए वो फार्मासिस्ट के लिए स्ट्रिक्ट आए, उसको एक ऐसे प्रोफेशनली ट्रेनिंग के साथ तैयार करा जाए। और अभी रिसर्च एंड डेवलपमेंट के लिए भी सरकार फंड रिलीज कर रही है कि ऐसी इसको ट्रेनिंग दी जाए ना कि ये हमारे देश के कोने कोने तक पहुंच सके, क्योंकि फार्मासिस्ट इतने ज्यादा हैं, डॉक्टर तो अपने पास इतने नहीं है, हॉस्पिटल्स भी नहीं है, लेकिन फार्मासिस्ट को एक ऐसी अपॉर्चुनिटी बेटा दी जाएगी दो हज़ार चौबीस में। मैं सीरियसली बोल रही हूँ कि एकदम मजा आ जाने वाला है। बीइंग अ फार्मासिस्ट आपको प्राउड करना चाहिए कि हाँ मैं एक फार्मासिस्ट हूं। अब तक आप लोग अपने सर्टिफिकेट को दान दे देते हो, है ना, मेडिकल स्टोर वाले को दे दिया पांच हजार रुपए रेंट में, दो हजार रुपए रेंट में। अरे कम से कम ये तो सोचो कि आप अपना सर्टिफिकेट दान में नहीं दे रहे हो, रेंट पे नहीं दे रहे हो, आप खुद को रेंट पे दे रहे हो। ये समझो, ये सोच के चलो। अगर अब आपने ये गलती की तो सीरियसली सरकार ने बहुत बड़े बड़े फाइन निकाले हैं। जहां पहले एक हजार का फाइन था उसको एक लाख कर दिया, जहां पहले दो महीने की जेल थी उसको छह महीने कर दिया, एक दो हजार के फाइन को दो लाख रुपए कर दिया। सरकार बहुत स्ट्रिक्ट हो रही है। आप अपने प्रोफेशन को समझो, प्लीज प्राउड करो कि मैं एक फार्मासिस्ट हूं। सच में प्राउड करोगे ना तो आने वाला समय सिर्फ आपका होगा, लेकिन ये चीज आपको इंप्लीमेंट करनी पड़ेगी, आपको अपने अंदर सुधार करने पड़ेंगे।
ठीक है जी, तो ये वाली चीज हो गई। तो एक फार्म डी के स्टूडेंट के लिए तो सुनहरा हो गया दो हज़ार चौबीस, ठीक है, जल्दी हमें इंस्ट्रक्शन मिलेगी। और नेशनल फार्मेसी कमीशन बिल में फार्मासिस्ट के लिए चीजें बदली जा रही है, फार्मेसी एक्ट को कंप्लीटली चेंज किया जा रहा है, रजिस्ट्रेशन प्रोसेस को कंप्लीटली चेंज किया जा रहा है। नेक्स्ट वीडियो मेरा इसी का आएगा कि जो national pharmacy commission bill pass हुआ है उसके जो नाइन चैप्टर्स हैं उन चैप्टर्स में क्या क्या चीजें डिफाइन हुई हैं। अभी जाके आप टेलीग्राम ग्रुप से उसको पढ़ लो, वीडियो आएगा नेक्स्ट, तब देख लेना कि उसके अंदर क्या क्या चीजें दी हुई है। आपको कैसा लगा ये इंस्ट्रक्शन कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। आप अपने आप को फार्मासिस्ट देख के कितना गर्व महसूस करते हैं, आप सेटिस्फाइड हैं अपने प्रोफेशन से या नहीं, वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा विद रीजन। ठीक है जी, चलिए, thank you.